ये मेरे कंगन देख लो, ये मेरी अंगूठी देख लो।
दोस्तों जैसे ही हमें खुफिया सूत्रों से खबर मिली कि प्रसाद ज्वेलर्स द्वारा आयोजित prasad swarna Mahotsav के इवेंट के लकी ड्रॉ में हमारा नाम निकला है, फिर क्या था, तुरंत ही हम अपने पलटन को लेके इवेंट की तरफ निकल पड़ते हैं।
बड़ी उम्मीदों के साथ siddy dash और उसकी फैमिली इवेंट पे पहुंच तो जाते हैं, पर क्या उन्हें एक्टिवा मिलेगा, जानने के लिए पूरा वीडियो एंड तक देखिए।
एंट्री गेट में पहुंचते ही एक जनाब आए और मुझे खींच के लेने लगे। अरे भाई कहाँ ले जा रहे हो?
आइए इस पे खड़े हो जाइए।
अरे भाई ये टूट गया तो अरे मेरे पैर कांप रहे हैं।
कुछ नहीं होगा सर।
भाई थोड़ा स्वैग दिखाओ ना।
अच्छा ये बात, ये ले
भाई, अब SRK वाला पोज।
ये ले। बस हो गया, इतना ही था। ठीक है भाई, thank you so much, बहुत मजा आया।
अरे भैया thank you नहीं, 200 रुपए निकालिए।
क्या मजाक है ये, आपने ही खींच के लाया था हमें, मैं कुछ ना देने वाला।
Gosh.
अरे बहन तुझे पक्का खबर मिली है ना कि हमको एक्टिवा मिलने वाला है?
अरे हाँ भाई, वो भी एक्टिवा 7G।
ठीक है फिर चल अंदर। अंदर एंटर करते ही दोस्तों हम हक्के बक्के रह गए। इतने सारे लोग तो किसी भंडारे के सामने भी कभी नजर नहीं आते।
दो समोसे खाने के चक्कर में आप लोग जो इस इवेंट में घुस गए हो उसकी मैं दिल से सराहना करता हूँ। मजेदार बात यह है कि हर समोसे का हम आपसे 1000 रुपए लेंगे, वरना इवेंट से बाहर जाने नहीं देंगे, क्योंकि सारे एग्जिट गेट्स हमने बंद करवा दिए हैं। Enjoy everyone.
अबे किधर जा रही है, पीछे सीट खाली है।
अबे हम VIP है बे, आगे बैठेंगे।
अच्छा हम VIP है क्या? अरे बहन डर लग रहा। Are you sure हम VIP है?
मेरे को भी अभी डाउट हो रहा थोड़ा। चल एक काम करते हैं, वहाँ VIP seat के सामने खड़े हो जाते हैं।
What?
अगर उनको लगा कि हम VIP है तो हमको बिठा देंगे।
कैसी जिंदगी है यार, हमें खुद को नहीं पता कि हम VIP है कि नहीं। अरे हमारा गिफ्ट कब देंगे ये लोग?
अरे पापा बहुत बड़ा गिफ्ट है हमारा। पहले छोटे मोटे गिफ्ट सारे गरीबों को मिल जाए, सबसे आखिरी में हमें मिलेगा ना। ये मेरे कंगन देख लो, ये मेरी अंगूठी देख लो, सब प्रसाद ज्वेलर्स वालों ने दिया है।
Nice.
कितना बोर कर रही है यार ये लड़की। ठीक है फिर मैं चलती हूँ, इससे अच्छा तो मैं कर लेती। ये कौन बोला रे?
ये हमारे आज के इस इवेंट का आखिरी और सबसे कीमती गिफ्ट है, जिसको जीता है siddy dash. ओ सॉरी siddy dash जी, आपके पीछे जो एक टकला बैठा है उसको भेजिए।
Hey!
हाँ वही वही। तो दोस्तों हमारे होंडा एक्टिवा का विजेता है अनुपम खेर।
चलो रे निकलते हैं, अपना कीमती काम छोड़ के मैं यहाँ आया था, क्या मिला?
पादना कोई कीमती काम नहीं होता जी। भाई हमेशा ऐसे जलील क्यों हो जाते हैं यार हम लोग, समय और पैसे दोनों बर्बाद।
हाँ रे देखना।
एक काम करते हैं, यहाँ इनके स्टॉल में जो खाने के आइटम है सारे खा के पैसे रिकवर करते हैं।
हाँ सही है, गुड आइडिया। अरे फूड स्टॉल्स कहाँ लगे हैं?
मुझे भी नहीं दिख रहा यार। भाई ये देख, Rourkela का number 1 food blogger, foodie stories Rourkela.
अरे सिद्धि भाई कैसे हो मेरे भाई?
भूखा हूं मेरे दोस्त।
अरे don't fear when food blogger is here. आ जाओ आ जाओ,
देखा एक फूड ब्लॉगर दोस्त रहने का फायदा।
Nice.
ये लो सिद्धि भाई, जो खाना है खा लो।
Okay.
भैया हमको भी कटोरा दे दो।
कटोरा खत्म हो गया।
कोई ना, हाथ में ही दे दो।
क्या करे, पैसे भी तो रिकवर करना पड़ेगा ना।
अबे कहाँ घुस घुस के खा रही है?
सिद्धि भाई फूड ब्लॉगर होने का फायदा देखोगे, दूसरे के प्लेट से भी गोलगप्पे खा लो, कोई कुछ नहीं बोलता।
Nice.
We should feel proud of this guy.
Proud of you मेरे दोस्त।
कल सुबह उठते ही प्रसाद ज्वेलर्स के स्टोर में जाएंगे और जवाब मांगेंगे इस अपमान का। भाई ये रहा स्टोर, चल चल अंदर चल।
उस तरफ बैठते वो, चल। हमें इतना जलील करके आप दोनों भाई यहाँ मजे कर रहे हो।
Oh no!
क्या हो गया सिद्धि भैया? कितना उम्मीद लेके मैं वहां गया था इवेंट में कि मेरा लकी ड्रॉ में नाम निकलेगा, बट आप लोगों ने तो धोखा दे दिया।
अरे सिद्धि भैया, जब हमारा कॉन्टेस्ट चल रहा था उस दौरान अगर आपने हमारे यहाँ से कुछ कीमती सामान खरीदा होता तब ना आपका कूपन बनता।
आपको याद है आपने क्या परचेस किया था हमारे यहाँ से?
भाई मुझे ये दिला दे।
अबे आलू गोभी समझिए क्या जो ऐसे ही दिला दूं?
ठीक है चल उधर चल, सस्ते वाले। वाह कितने क्यूट है यार, मन कर रहा सब उठा लूं। भाई मुझे ये तो दिला सकता है ना, वो नहीं तो कम से कम ये तो दिला दे।
अबे पागल, इसके लिए मुझे खुद को 4 बार गिरवी रखना पड़ेगा।
तू सब कुछ मना करता है यार।
फिलहाल मेरी हैसियत इतनी है कि मैं बस इसकी फोटो ले सकता हूं। मैडम ये बस ट्राई करेगी, खरीदेगी नहीं, चलेगा ना?
चलेगा सर।
फिर ठीक है, सब पहना दो इसको।
भाई मेरी शादी के लिए ले लूं क्या प्लीज?
हाँ ले ले, पर पैसे कहां से लाएगी?
तू देगा ना?
मैडम इसके गले से हार निकाल दीजिए प्लीज।
Gosh!
मन कर रहा ये सब लेके यहाँ से भाग जाऊं। एक्सक्यूज मी भैया, आपके यहाँ सीसीटीवी लगे हैं क्या?
Hey!
हाँ मैडम, चप्पे चप्पे में सीसीटीवी लगे हुए हैं।
हद है यार। मैडम ये अंगूठी देखिए, हमारा लेटेस्ट कलेक्शन है, सिर्फ आपके लिए बनाया गया है। मेरे लिए बनाया गया है तो मुझे फ्री में दे दो ना दीदी।
What?
Sorry madam, लाइए दीजिए, ये शायद किसी दूसरे के लिए बना है। मैम मुझे पता है आप लोग कुछ लेने वाले तो है नहीं, पर क्योंकि मुझे इधर सैलरी मिलती है तो मैं ये आपको दिखा रही हूँ। ये हमारे लेटेस्ट डायमंड रिंग कलेक्शंस, जो कि आप कभी अपने सपने में भी नहीं देखे होंगे। देखो मैम आपको तो कुछ लेना है नहीं, बस ऐसे ही पहन के रखोगे तो हम इसके अलग से चार्जेस भी लेंगे। इतने बड़े शोरूम में आके खाली हाथ लौट रहे हैं, लोग हंसेंगे हम पे।
अबे खाली हाथ क्यों, पानी पी के जाएंगे ना।
भैया 2 ग्लास पानी पिला सकते क्या?
बस 2 ग्लास पानी पी कर निकल लिए थे आप लोग। इसी पानी की बात कर रहे हो ना आप? आपको पता है मोहित भाई, जब आपका गला सूख रहा होगा, तड़प रहे होंगे आप, तब कोई सोना चांदी आपकी जान नहीं बचाएगा। ये पानी का ग्लास ही आपको जिंदगी देगी। सबसे कीमती चीज यही है मेरे दोस्त। हम आपके स्टोर से ये लेके गए थे उस दिन, इसका मतलब समझते हो? दुनिया की सबसे कीमती चीज लेके गए थे हम यहाँ से, और आप लोग हमें ही भूल गए। हमारा ये इमोशनल स्पीच सुनने के बाद दोनों भाइयों का हृदय परिवर्तन हो जाता है। फिर दोनों ही अपना दरियादिली दिखाते हुए मुझे पटक पटक के धोते हैं। हमारी आंखें खोलने के लिए हम प्रसाद ज्वेलर्स को दिल से धन्यवाद देते हैं।